तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों को एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और भाई आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं फैनकोड ईसीएस टी टेन माल्टा लीग का तीसरा और चौथा मैच जो कि खेला जाएगा यहाँ पर ओवरसीज वर्सेज बुगीबा ब्लास्टर्स के बीच में। और भाई बात करें डेट एंड टाइमिंग की तो आप देख सकते हो यहाँ पर तीन बजे और पाँच बजे भाई दो मतलब पहला मैच तीन बजे खेला जाएगा और दूसरा मैच भाई पाँच बजे खेला जाएगा। दोनों मैच भाई सेम टीम के बीच होने वाले हैं। तो वीडियो को अगर आप कंप्लीट देखते हो ना भाई तो आपकी जैकपॉट विनिंग होना कंफर्म है। जैसा अभी आप आपको मैं टेलीग्राम चैनल पर लेके चलता हूं। और भाई जो अभी मैच चल रहा है, जो पहला टी टेन मैच स्टार्ट हुआ है ईसीएस माल्टा का, उसमें आप देख सक देख सकते हो जो हमारा ट्रंप प्लेयर है वो आपके सामने यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ फोर्टी सेवन परसेंट था, मतलब आधे से ज़्यादा लोगों की टीम में नहीं था। और भाई पॉइंट्स आप इसके देख सकते हो, ठीक है। मतलब बिल्कुल मैंने जो कॉन्टेस्ट ज्वाइन किया ना भाई उसमें तो एक के में भी एक भी ओपोनेंट की टीम में भाई मेरे को यहाँ पर नहीं दिखाई है, ठीक है। जो ही मथाई है भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है, बैटिंग में भी आपको परफॉर्मेंस देता है, साथ ही बॉलिंग में भी देता है। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ भाई जो वीडियो कंप्लीट देखता है ना उसको भाई यहाँ पर फायदा होता ही होता है। बट भाई वीडियो अगर आप कंप्लीट नहीं देखोगे तो आपको फायदा नहीं होने वाला। साथ ही टेलीग्राम चैनल ज्वाइन जरूर कर लेना, आप लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, क्योंकि जो फाइनल टीम है फाइनल अपडेट है वो मैं आपको टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल आप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। तो चलिए अब बात करते हैं वेन्यू की। तो आप देख सकते हो Marsa sports club Marsa Malta में मैच होने वाले हैं। यहाँ पर भाई बारिश हो रही है तो ग्राउंड को शिफ्ट किया गया। अब शिफ्ट कहाँ पे किया गया है वो एग्जैक्ट मेरे को पता नहीं है, बट जैसे मेरे को पता लगेगा मैं टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा और इसके कुछ रिकॉर्ड स्टेट्स जो भी मेरे को मिलेंगे मैं आपको बता दूंगा। पिच की बात करें तो भाई बैटिंग फ्रेंडली विकेट होने वाले हैं। यहाँ पर भाई बारिश थोड़ी सी हो रही है, इसी वजह से यहाँ पर थोड़ी सी अब बॉलर्स को हेल्प मिलेगी। अदरवाइज अगर वैसे नॉर्मल वेदर रहता तो भाई मतलब बिल्कुल बैटिंग फ्रेंडली विकेट रहती है। अगर यहाँ पर बारिश की बात करें तो भाई जहाँ पर ये मैच अभी हो रहे हैं वहाँ पर तो बारिश के चांसेस है, लेकिन भाई जहाँ पर ग्राउंड को शिफ्ट किया गया वहाँ पर भाई बारिश के चांसेस बिल्कुल भी नहीं दिख रहे, ठीक है। इसके अलावा बात करें एवरेज स्कोर की तो आप देख सकते हो अस्सी से हंड्रेड के बीच में आपको एवरेज स्कोर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और अब बात करते हैं भाई दोनों टीम्स की जो प्लेइंग इलेवन है, मतलब जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है और उनके कुछ प्लेयर्स के स्टैट्स रिकॉर्ड सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देख लेना। और चलिए बात करते हैं ओपनर्स की। मतलब ओपनर्स का तो भाई आपको क्या ही पता है, मतलब टी टेन में आपको पता है बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल भी फिक्स नहीं होता। यहाँ पर अगर बात करें सीन ब्रायन की तो उन्नीस मैच में छियालीस रन बनाए। बात करें गेरलार्ड सेंट की तो आप देख सकते हो तेरह मैच में तीन रन भाई इनके मतलब बॉलिंग ये करवा रहे होंगे, लेकिन भाई बॉलिंग के रिकॉर्ड्स तो मेरे को मिले नहीं, तो इसीलिए भाई मैं आपको कुछ ज़्यादा बता नहीं सकता इनके बारे में। इसके अलावा बात करें चार्ल की तो चार्ल ने यहाँ पर भाई काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे रखी है। यहाँ ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर्स में से एक होने वाला है। चौदह मैच में दो सौ तिहत्तर रन प्लस तीन विकेट। इसके अलावा भाई एनरिच गैरिके की बात करें तो अट्ठारह मैच में दो सौ इकहत्तर रन साथ ही छः विकेट, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इसके अलावा भाई बात करें क्रिस क्रिस्टो की तो क्रिस्टो को आप ट्राई कर सकते हो। बाकी अगर बात करें बॉलिंग डिपार्टमेंट में तो जर्ज हिरेशी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ पर होने वाला है। इसके अलावा जैक बैरेट की बात करें तो चार मैच में दो विकेट निकाल चुका है, उन्नीस मैच में छह विकेट निकाले और पचपन रन भाई यहाँ पर डेविड मार्क्स ने दिए। इसके अलावा भाई बात करें यहाँ पर एथन जुबर्ग की तो आप देख सकते हो एक विकेट इन्होंने निकाला। बाकी माइकल आर्ट की बात करें तो ये भाई विकेटलेस रहे अभी तक। इसके अलावा भाई यहाँ पर बात करें बुगीबा की, तो बुगीबा ब्लास्टर्स के यहाँ पर मेरे को रिकॉर्ड्स मिले नहीं, सिर्फ दो से तीन प्लेयर्स के यहाँ पर रिकॉर्ड्स मिले, ये आप देख सकते हो। बाकी इनके जो प्लेयर्स हैं इनके अगर मेरे को रिकॉर्ड्स मिलते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूंगा। बाकी देखो मैं आपको झूठे रिकॉर्ड्स भी दिखा सकता था, बट यार वो मेरे को आते नहीं है, ठीक है। जो कंफर्म सोर्स होते हैं वहीं से भाई मैं रिकॉर्ड्स लेता हूँ, और भाई उनमें मेरे को कुछ भी रिकॉर्ड्स दिखे नहीं, तो इसीलिए मैं आपको ज़्यादा कुछ बता नहीं पाता। और इसीलिए मतलब मेन रीज़न यही है कि भाई मैंने यहाँ पर जो रिकॉर्ड्स मेरे को मिले ना वो मैंने आपके लिए ओरिजिनली यहाँ पर निकाल के रख दिए हैं। बाकी जो रिकॉर्ड्स मिलेंगे तो वो भाई मैं आपको बता दूंगा। बाकी फाइनल टीम आपको पता है, मैं टेलीग्राम पर आपको दे देता हूं। जैसे जो अभी मैचेस स्टार्ट हुए उनकी भाई मैंने फाइनल टीम यहाँ पर दे दी है। साथ ही भाई कल जो हमारी विनिंग हुई थी उसके मैंने स्क्रीनशॉट यहाँ पर डाल रखे हैं, आप देख सकते हो। काफ़ी अच्छी विनिंग हमारी कल हो गई थी, और आज भी उम्मीद है भाई जो कल विनिंग हुई थी उससे कुछ और भी ज़्यादा अच्छी विनिंग हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देख लेना। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे हम आ गए हैं वीडियो के, और यार लाइक जरूर कर देना वीडियो को। यहाँ पर बात करें तो जी मिठाई को आप ट्राई कर सकते हो, काफ़ी इंपॉर्टेंट आप प्लेयर आपके लिए होने वाला है, ठीक है। अगर आप ट्राई करते हो तो मतलब टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेगा, इतना मेरे को कंफर्म लग रहा है। बाकी भाई ज़्यादा मैं इनके बारे में कुछ बोल नहीं सकता, कभी कभी बॉलिंग भी कर लेता है और मतलब पार्ट टाइमर बॉलर है, अगर इस सीजन में मतलब फुल टाइम कर ले तो पता नहीं। यहाँ पर बात करें एस ब्राइन की, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब देखो आपको सेफ जाना तो आप एस ब्राइन के साथ जा सकते हो, अगर थोड़ा सा रिस्क लेना तो आप जी मिठाई के साथ जा सकते हो। बात करें अगर यहाँ पर मतलब <laughs> बैटिंग सेक्शन की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो एस गैरी के को आप जरूर अपनी टीम में ट्राई कर लेना। इसके अलावा नीचे की साइड आओगे तो सी विजोन, ये भी ठीक ठाक प्लेयर आपके लिए होने वाला है। इसके अलावा भाई यहाँ पर बात करें सी कलिन पंटे, ये भी आपके लिए ठीक ठाक प्लेयर है। बाकी जी सांट काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। वी सिंह को आप ट्राई कर सकते हो, तीनों प्लेयर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑलराउंडर सेक्शन जे रिश्ची काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बैटिंग बॉलिंग दोनों पॉइंट देगा। इसके अलावा के कुमार को आप ट्राई कर सकते हो अगर करना चाहो तो। बाकी आर पॉल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। वी नेगी को आप ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा भाई मेरे को और तो कुछ यहाँ पर खास ऑप्शन दिखे नहीं। बॉलिंग डिपार्टमेंट में चलेंगे तो यहाँ पर भाई डी मार्क्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एस सिंह रावत आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर बात करोगे तो नीचे अगर आप आते हो तो भाई यहाँ पर डी नेगी, डी नेगी नहीं भाई, डी नेगी को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, स्मॉल लीग में आप ट्राई मत करना, क्योंकि परफॉर्मेंस देता है ना तो उस दिन तो काफ़ी गजब की परफॉर्मेंस देता है, लेकिन भाई बिल्कुल भी कंसिस्टेंस नहीं है इसकी परफॉर्मेंस में, तो इसको मैं ट्राई इसीलिए नहीं कर रहा। यहाँ पर अगर बात करें पी रेडॉक्सी की, तो भाई देखो इनका नाम थोड़ा हटपट है तो लेने में थोड़ी दिक्कत आ रही है। बाकी आप नाम पे नहीं काम पे ध्यान दो, ठीक है। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉलर आपके लिए होने वाला है। इसके अलावा एस सिंह आपको, एस सिंह को आप ट्राई कर सकते हो, एस सिंह या फिर एम आर्ट, इन दोनों में से किसी एक को आप ट्राई कर सकते हो। बाकी देखो यहाँ पर मैं बता रहा हूँ डे नेगी को आप अगर आप ड्रॉप करोगे तो फायदे में रहोगे, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रिस्की पिक हो जाएगा। ये या तो आपको क्लियर विन करवाएगा या आपको क्लियर लॉस करवाएगा, तो भाई ऐसे रिस्क मैं तो नहीं लेने वाला हेड टू हेड में या फिर थ्री मेम्बर में। अगर आप लेना चाहो तो आप ले सकते हो। जय ऋषि हमारी टीम में रहेंगे तो ये हमारे कैप्टन भी रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा भाई बात करें वॉइस कैप्टन की, तो वॉइस कैप्टन आप इजीली, बिल्कुल इजीली आप आर पोल के साथ भी जा सकते हो। इसके अलावा देखो और आपको ऑप्शन बताता हूँ, डी मार्क्स आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, जी सांट आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, और जी एच एरिके को आप ट्राई कर सकते हो, ये भी आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। वी सिंह को आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर लेना। तो अभी के लिए भाई मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन ये होने वाले हैं। सेफ ऑप्शन आपको चाहिए तो भाई आप आर पाल के साथ जा सकते हो। बाकी इतनी कुछ खास परफॉर्मेंस इनकी आई नहीं है रिसेंट मैचेज में, तो भाई इनके ऊपर इतना भरोसा मैं जता नहीं रहा। तो ये भाई हमारी almost almost ninety percent final team है, तो इस टीम के साथ मैं जाने वाला हूँ। बाकी जो फाइनल टीम है मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, टेलीग्राम चैनल पर अपडेट मिल जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल आप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.